अभी गूगल में जाएं और सर्च करें www.samajhaayaakya.in और यहां पे आपको मिलेंगी जो भी अभी चल रही है सरकारी नौकरी, उसके नोटिफिकेशन और अप्लाई करने के लिंक। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। Indian army, Indian navy, Indian air force है, पैरामिलिट्री फोर्सेस है, ज्वाइनिंग से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन को स्पेशल एपिसोड मिलते रहेंगे।
नमस्कार दोस्तों, आज हम इंडियन एयरफोर्स का AFCAT का एग्जाम जो होता है उसके लिए ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो आपको हमने डिटेल वीडियो दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इस पेज का। आप इस पेज पे आके पूरी डिटेल भी ले सकते हैं और वीडियो भी देख सकते हैं। फिलहाल हम लोग आज अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आना होगा आपको AFCAT की Website पे। कैसे आप आएंगे, आप सिंपल गूगल में सर्च कीजिए AFCAT साइन अप, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। उसके बाद देखिए साइन अप AFCAT CDAC आ जाता है, नीचे देख लीजिएगा CADC AFCAT की ही Website होनी चाहिए। आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। अगर पहले अकाउंट बना रखा है तो लॉगिन पे क्लिक करना, नहीं बनाया है, नए हो तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना। जिन लोगों को ये चीज नहीं समझ आई वो पेज हमारे समझ आएगा डॉट इन के इस पेज पे आ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको ये लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करें। जैसे ही वहां पे क्लिक करेंगे इस पेज पे आके नीचे से अप्लाई कीजिए और ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तब भी यही पेज ओपन हो जाएगा। चलिए मैं पहला पेज बंद कर देता हूं और दोबारा से हम अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको देना है एक नाम, तो मैं एक नाम यहाँ पे दे देता हूं विवेक कुमार। Then उसके बाद मैं पापा का नाम आपको बताने के लिए सिंपल एक फिल कर देता हूं। प्लीज आप अपनी डिटेल बिल्कुल सही फिल करिएगा, मैं सिर्फ आपको बताने के लिए कर रहा हूं। उसके बाद ये एक ईमेल आईडी, मैं इंडियन हूं, nine zero eight six zero five four three two one, ये मैंने एक ऐसे ही मोबाइल नंबर दे दिया। और उसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन, अब इनका मतलब मैं आपको नहीं समझाऊंगा, आप कुछ भी सिलेक्ट कर लीजिएगा और बस यहाँ पे एक कोई चीज लिख दीजिए जो आपको याद रहे, मेडन नेम। तो ठीक है, मैं सिंपल अपने शहर का नाम रख देता हूं जम्मू। और उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो लिखा है वो डालना है। ये क्वेश्चन इन्होंने क्यों पूछा, ये अगर कल को आपको पासवर्ड भूल जाता है तो फिर ये आपसे पूछेंगे, वो जो आपने सवाल का आंसर दिया था वो आपको दोबारा देना होता है। तो अगर आपको याद होगा तो आप अपना पासवर्ड रीसेट कर पाओगे। तो इसीलिए इस सवाल को भूलना नहीं, जो भी दोगे V M F W four, ये जो यहाँ लिखा है मैंने यहाँ पे लिख दिया। फिर से बता दूं, ये मत भूलिएगा, इसको याद रखिएगा। अब मैं यहाँ पे साइन अप करता हूँ। साइन अप के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ टिक हो गया। अगर क्रॉस लगता तो मतलब कुछ गड़बड़ है। अब ये कहते हैं हमने आपकी ईमेल पे एक पासवर्ड भेजा है, आप उसे देखिए और यहाँ पे लॉग इन कीजिए। तो चलिए, ये रही मेरी ईमेल आईडी, मैंने यहाँ पे देखा। अभी जस्ट now मुझे एक मेल आई है AFCAT registration की, आपके सामने मैंने सारा कुछ दिखाया है। तो आपकी ईमेल आईडी में भी आएगी। कभी-कभी ईमेल नहीं आती है तो अपनी ईमेल आईडी ही चेंज कर लीजिएगा, किसी और आईडी से साइन अप करने की कोशिश कीजिए। स्पैम, जंक फोल्डर सारे जरूर चेक कीजिएगा। तो अब यहाँ पे ये रहा मेरा नया पासवर्ड। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ अपनी ईमेल, और यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ ये पासवर्ड और देन मैं लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ। तो ये देखिए अब यहाँ पे टू एंड डी है एंड थ्री है और जे है और थ्री है। चलिए ये मैं लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद अब ये मुझे कहते हैं न्यू पासवर्ड रखो। तो चलिए मैं यहाँ पे एक नया पासवर्ड रखता हूँ। नया पासवर्ड कैसे रखना है ये जानना भी जरूरी है। तो चलिए ये भी मैं आपको सिखा देता हूँ, आप मेरे साथ बने रहिए। फर्स्ट मैं यहाँ पे रीसेट एक बार कर लूँ, फिर उसके बाद मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। तो ये मैंने दो बार यहाँ पे पासवर्ड डाला नया वाला और सबमिट किया, और सबमिट करने के बाद बोलते हैं कि ये आपने गलत डाल दिया है। चलिए ये डबल जो छोटा था शायद, और चलिए ये हुआ, और इनवैलिड कैपेज अभी भी बता रहा है। ओह सॉरी, यहाँ पे ई है और ये डबल जो मेरे ख्याल से फिर छोटा ही होगा। चलिए और सबमिट करता हूँ। तो अब क्या हुआ, चलिए हाँ, तो अब वो जो मेरा नया पासवर्ड है वो रीसेट हो गया है। आपने पासवर्ड कैसे रखना है, जैसे आपके दोस्त का नाम रोहित, मेरे दोस्त का नाम रोहित है, तो यहाँ पे आप छोटे अक्षर यूज करेंगे, एक बड़ा अक्षर यूज करेंगे, एक स्पेशल करेक्टर, चाहे आप स्टार यूज करें, हैश यूज करें, तो मैंने एट द रेट कर लिया, और उसके बाद एक नंबर आप यूज करेंगे, ठीक है। तो बस यही चीजें हैं जो आपको याद रखनी है पासवर्ड में और भूलना नहीं है। चलिए अब मैं यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ। सॉरी, ईमेल आईडी मेरी थी, कहाँ गई ये, आ, मैंने ये अभी जनरेट की है इसीलिए मुझे भूल रही है ये। चलिए ये मैंने डाल दी और उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पेस मत दीजिएगा, जैसे ये देखो ये आगे हो रहा है ना, ऐसा मत करना वरना लॉगिन नहीं हो पाएगा। चलो अब मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ और फिल करता हूँ। मैं आपको बोलना चाहूंगा प्लीज आप एक बार इंस्ट्रक्शन जो है वो जरूर रीड करें और उसी के बाद फॉर्म को अप्लाई करने की कोशिश कीजिए। फॉर्म गलत मत अप्लाई कीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा रिस्क होता है। अब देखिए यहाँ पे आपको AFCAT, NCC और मेट्रोलॉजी तीन ब्रांचेस की एंट्री मिल रही है। जिनको नहीं पता इन ब्रांचेस के बारे में प्लीज आप हमारी डिटेल वीडियो ये जो हमने दी है ये जरूर देखें और यहीं पे आपको डिटेल भी मिल जाएगी एज पर क्वालिफिकेशन कि आप किस में जाना चाहें तो जा सकते हैं। मैंने वीडियो इसके लिए स्पेशल क्वालिफिकेशन की भी दी हुई है, डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दी है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ पूरी जानकारी। ये देखिए 15 जुलाई जो टेन प्लस टू, सॉरी ये इंडियन एयरफोर्स की है, AFCAT वाली ये वाली थी और क्वालिफिकेशन की ये वीडियो है, तो आप ये देख लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या चैनल के ऊपर भी वीडियोस में जाके आप देख लीजिएगा। तो चलिए फिलहाल हम अप्लाई कर रहे थे, तो सबसे पहले देखिए आपको इंस्ट्रक्शन पे क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ नहीं होगा, ठीक है, देखा आपने। तो आपको जिसमें भी अप्लाई करना है देख लीजिए। अब मैं इंस्ट्रक्शन पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मुझे AFCAT के लिए अप्लाई करना है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे बता रहा है, आपकी फीस है, नेम वगैरह सारा कुछ देख कर अप्लाई कीजिए। चलिए उसके बाद मैं यहाँ पे करता हूँ और उसके बाद सेंड, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद इसने कुछ डिटेल मुझे खुद ब खुद यहाँ पे बता दी है। अगर आपके पास कोई एक और ईमेल है तो यहाँ पे दीजिए, वरना उसे रहने दीजिएगा।
विजिबल मार्क्स, तो मैं यहाँ पे कट ऑन आर्म दे देता हूँ। इसका मतलब है कि मेरे बाजू पे कट लगा हुआ है, वो निशानी है। लेफ्ट पे है और राइट पे है, ये भी बताइएगा। तो यहाँ पे मैं left, sorry, cut on left arm, ठीक है। तो कोई तिल है तो उसे मोल कहते हैं, तो वो आप लिख दीजिएगा यहाँ पे जो भी है। अब ये पूछते हैं क्या आपने C P S P A B T status और पास है, फेल है, नॉट अपीयर्ड है। तो देखिए जिन लोगों को तो पता है वो यहाँ पे बताएंगे, जिनको नहीं पता वो नॉट अपीयर्ड कर दीजिएगा, ये मैंडेटरी नहीं है। अब do you have current valid commercial pilot licence, ये भी हमारे पास नहीं है। Are you serving airman, नहीं, मैंने कभी भी नौकरी नहीं की, ठीक है। तो ये लाइसेंस के लिए पूछा इन्होंने, और इन्होंने ये पूछा कि कभी मैं इसके पहले ये वाला इसमें अपेयर्ड हुआ हूँ, एग्जाम वगैरह होगा ये कोई, तो ये मैं सारे नो कर देता हूँ। उसके बाद मैं जेंडर मेल हूँ, एंड then उसके बाद मैरिटल स्टेटस अनमैरिड है, मतलब मेरी शादी नहीं हुई। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मुझे देनी है, enter your date of birth यहाँ पे बोल रहे हैं। तो एक बार मैं डेट ऑफ बर्थ को चेक कर लेता हूँ, मैं उसी के हिसाब से यहाँ पे डालना चाहूंगा। तो यहाँ पे जो डेट ऑफ बर्थ है, इन्होंने कहा है कि भाई आप 24 साल, यानी कि एक दो जुलाई 1996 के बाद आपका जन्म है तो चल जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे और एक है, चलो ये हो गई your selected date of birth is 1 February 1997 is matched. और अब मैं सेव एंड कंटिन्यू करता हूँ। चलिए डिटेल सेव हुई। आफ्टर that ये पूछते हैं एजुकेशन लेवल, तो मेरा क्या है एजुकेशन लेवल, तो मैं यहाँ पे diploma integrated post graduation 10+2 graduation plus post graduation यहाँ पे देना चाहूंगा, ठीक है ना। तो ये हो गया। और पोस्ट ग्रेजुएशन का लेवल मुझसे पूछ रहे हैं, तो पोस्ट ग्रेजुएशन हम ए दे देते हैं। आपका जो भी लेवल होगा प्लीज आप वो मेंशन कीजिएगा। और अगर आपको नहीं समझ आया तो दोबारा से यहाँ पे देख लीजिएगा। अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन की है 10+2 ग्रेजुएशन, तो तब भी आपको ए बी सी का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, आपने किस में किया है। तो चलिए मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस की, तो यहाँ पे अब ये सीधा पोस्ट ग्रेजुएशन की ही डिटेल मांग रहे हैं, ग्रेजुएशन की नहीं मांग रहे हैं। तो चलिए मैं पोस्ट ग्रेजुएशन ए सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद पूछते हैं select qualification, master of engineering की है और स्ट्रीम कौन सी थी, एरोटेक इंजीनियरिंग हम दे देते हैं, एरोस्पेस इंजीनियरिंग देते हैं। उसके बाद यहाँ पे कोर्स ड्यूरेशन पूछ रहे हैं, तो आपका कितने सालों का कोर्स था, तो पोस्ट ग्रेजुएशन डेफिनेटली 2 सालों की ही होती है। नेम ऑफ द कॉलेज, तो मैं S P M R college institute, तो मैं जम्मू यूनिवर्सिटी यहाँ पे देना चाहूंगा, जम्मू यूनिवर्सिटी। प्लीज आप कैपिटल लेटर में लिखिएगा, आ, मैंने जो है यहाँ पे स्मॉल में लिख दिया है। तो name of the university, sorry यहाँ पे पूछा है, तो चलिए फिर मैं यहाँ पे अपने कॉलेज का ही नाम दे देता हूँ, सिंपल मैंने शॉर्ट सा यहाँ पे लिख दिया और उसके बाद जम्मू यूनिवर्सिटी एंड then उसके बाद पूछ रहे हैं date expected date of obtaining of the post graduation. ठीक है, तो ये पूछ रहे हैं कि भैया आपको जो पोस्ट ग्रेजुएशन है 2020 में आपको क्या लगता है कि कब तक आपकी हो जाएगी। तो यानी कि जो लोग अभी अपेयरिंग वगैरह होंगे ये उनके लिए पूछ रहे हैं। तो फिलहाल तो भैया हमारी तो जल्दी हो गई थी, हो चुकी है, तो मेरे को यहाँ पे मैं दे देता हूँ कि कब हुई, 2017। अब मंथ भी यहाँ पे दे देते हैं। चलिए ये मैं कोई भी मंथ डेट यहाँ पे दे देता हूँ, जो जिस डेट को आपकी हुई होगी मार्कशीट के ऊपर लिखा होगा वो देख लीजिएगा। एंटर एग्रीगेट ग्रॉस परसेंटेज, यानी कि आपकी कितनी परसेंटेज आई हुई है वो बताइए, तो मैं 70 दे देता हूँ। Do you have current backlog post graduation, तो बैकलॉग भैया जिनका लगा होगा वो मेंशन कीजिएगा, मेरा नहीं है तो मैंने नो कर दिया। सिलेक्ट ग्रेजुएशन, यानी कि जिसका कोई एग्जाम रह गया होता है और वो दे रहा होता है, ठीक है। अब ये ग्रेजुएशन की डिटेल भी मुझे देनी है, तो ग्रेजुएशन ए और किसमें की है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग में, और सिलेक्ट स्ट्रीम एरोस्पेस इंजीनियरिंग ही मैं यहाँ पे दे दूंगा। कोर्स ड्यूरेशन दो, सॉरी तीन सालों की ये होगी, और चलिए तीन सालों की नहीं मैं बीटेक दे देता हूँ यहाँ पे, चार सालों की कर देता हूँ, क्योंकि ग्रेजुएशन तो तीन सालों की होती है, लेकिन यहाँ पे मैं चलिए यार तीन सालों के साथ अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, शायद हो जाए। Name of the college institute मैं दोबारा से S P M R college ही दूंगा, जम्मू यूनिवर्सिटी दूंगा, ठीक है। तो ये मैंने दे दिया। उसके बाद पूछते हैं डेट एक्सपेक्टेड ऑब्टेनिंग ग्रेजुएशन, तो ये तो 2015 में थी, ये हुई। अब जीरो एक ही दे देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मुझे कोई लेना देना नहीं है, मैं जल्दी जल्दी से आपको बताना चाहता हूँ बस। और उसके बाद यहाँ पे ये परसेंटेज पूछ रहे हैं, तो यहाँ पे भी मैं सत्तर परसेंटेज दे दूंगा। बैकलॉग नहीं है मुझे ग्रेजुएशन में भी। अब ये टेन प्लस टू की परसेंटेज पूछ रहे हैं, तो चलिए यहाँ पे अस्सी परसेंट मैं दूंगा। और सॉरी इन्होंने क्या पूछा था, enter aggregate gross percentage as per ten plus two level, ठीक है। और फिजिक्स कह रहे हैं कि एंटर फिजिक्स परसेंटेज, परसेंटेज जो है फिजिक्स की वो बताइए, उसके बाद मैथमेटिक की बताइए, और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए। You are not eligible, मेरे ख्याल से कुछ हमने ऊपर कर दिया, तभी मैं बोल रहा था कि यहाँ पे चार सालों की जो है ना वो देनी चाहिए। Please select qualification according to your eligibility I A F. तो मेरे ख्याल से एरोस्पेस इंजीनियरिंग या फिर ये जो तीन सालों का कोर्स है इसे चार सालों की डिग्री बना देते हैं हम, और फिर अप्लाई जो है आगे हो पाएगा। तो मैं सेव एंड कंटिन्यू अब करने की कोशिश करता हूं, तो जी हाँ हो गया। मैंने तभी कहा कि तीन सालों में ये नहीं हो पाएगा, तो अब चार सालों में ये हो गया। चलिए, और अब देखिए यहाँ पे चूज ई के टी, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आप प्लीज क्वालिफिकेशन की जो वीडियो है वो जरूर देख लीजिएगा कि कितनी क्वालिफिकेशन चल जाएगी।
अब यहाँ पे कोर्स है तो मैं यहाँ पे एक ये ले लेता हूँ, सेकंड ये ले लेता हूँ, थर्ड ये ले लेता हूँ, फोर्थ ये और ये, ये प्रेफरेंस हो गई, ठीक है मेरी। अब यहाँ पे इक्विटी मैकेनिकल ये पूछ रहे हैं कि choose equity type applicable only for aeronautical branches. तो चलिए यार यहाँ पे तो मैकेनिकल ही मुझे मिलने वाला है, दूसरा तो मिलेगा नहीं, जहां तक मुझे लगता है नहीं मिल पाएगा, मैकेनिकल ही मिलेगा। डू यू हैव एनसीसी, नहीं है मेरे पास। एसएसबी भी मैंने कभी नहीं दिया। Have you now have how did you come to know about opening, तो कैसे पता चला आपको, न्यूज़पेपर सोशल मीडिया हम दे देते हैं। और उसके बाद गेट अपीयर्ड मैं नहीं हूँ, मतलब मैंने गेट का जो एग्जाम है वो नहीं दिया हुआ है और मैं सेव एंड कंटिन्यू करूंगा। देन आपके पास ये बोलते हैं कि हमने डिटेल सेव कर दी है और उसके बाद पूछते हैं परमानेंट एड्रेस, तो मैं सिंपल सा हाउस नंबर 989 जम्मू लिख रहा हूँ। प्लीज आप अपनी सारी डिटेल यहाँ पे जरूर दीजिएगा। Jammu and Kashmir and city मेरी जम्मू है, पिन कोड 180010 है एंड यहाँ पे आप नियर लैंडमार्क वगैरह डाल सकते हैं, नियर रेलवे स्टेशन बाहू प्लाजा है। और उसके बाद लैंडलाइन मेरे पास नहीं है, ये ऑप्शनल है। आधार कार्ड नंबर भी ऑप्शनल है और मेरी बाकी सारी डिटेल सेम है। अगर कोई अभी कहीं और रहा, रह रहा है अपने घर से दूर तो वो डिटेल यहाँ पे मेंशन कीजिएगा, टिक नहीं लगाइए, बिना उसके यहाँ पे फिल कीजिएगा। फिलहाल मेरा सेम है इसीलिए मैंने यहाँ पे टिक लगा दी और सेव एंड कंटिन्यू कर देता हूँ। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप वो चीज़ बताओ, बस अगर आपको लगता है वहाँ पे चिट्ठी आनी है कोई तो फिर आप बता सकते हो। उसके बाद मुझे कलर एक फ़ोटो अपलोड करनी है यहाँ पे 10 से 50 के बी की, चलिए अब मैं वो अपलोड कर देता हूँ। तो ये मेरे पास कुछ फोटोज पड़ी हुई हैं, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। जो भी 50 के बी की रेंज में मुझे मिलती है वो मैं अपलोड करता हूँ। तो ये कुछ 24 के बी की है, इसे मैं अपलोड करता हूँ, ये हो गई। देन उसके बाद सिग्नेचर हैं, तो ये भी कम से कम 10 से 50 के बी के, और मैं देख लेता हूँ ये कितने साइज के हैं। जी हाँ, ये भी 12 के बी के हैं, तो ये भी हो जाएंगे अपलोड, ये हो गए। उसके बाद थंब इंप्रेशन है, ये भी मैंडेटरी है। तो चलिए यहाँ पे थंब इंप्रेशन एक ये रहा मेरे पास, इसको भी अपलोड करने की कोशिश करता हूँ, ये भी हो गया। और उसके बाद tick and save and continue पे हम क्लिक करते हैं, कहते हैं प्लीज फिल आउट प्लेस। तो ये जम्मू से मैं फिल कर रहा हूँ और सेव एंड कंटिन्यू करता हूँ। देन बोलते हैं कि invalid thumb impression only letter and numerical are allowed, space not allowed. यानी कि ये जो मैंने फाइल अपलोड की इसमें ये नंबर नहीं होना चाहिए, इसका नाम कुछ जो है वो सिंपल सा होना चाहिए। चलिए मैं इसको क्या करता हूँ, रीनेम करता हूँ और इसको हटाता हूँ और यस करता हूँ। हाँ, चलिए मैं यहाँ पे एस कर देता हूँ, ये हो गया। और अब इसे मैं अपलोड करने की कोशिश करता हूँ और बाकी वाले तो हैं ही। चलिए सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है, तो ये हो गया। तो नाम को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, वो नाम की वजह से भी नहीं होता है। तो एग्जाम प्रेफरेंस सिटी पूछ रहे हैं, तो सबसे पहले मुझे जम्मू में ही चाहिए और फिर उसके बाद मैं देखना चाहूँगा अगर मुझे कहीं उधमपुर वगैरह में मिल जाए तो अच्छा है। सांबा देख लेता हूँ अगर मिलता है, नहीं मिलेगा। चलिए मैं आपको बताने के लिए सिंपल सा सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप प्लीज़ देख लीजिएगा, जो आपको पास लगता है वहीं एग्जामिनेशन सेलेक्ट कीजिएगा। सेव एंड कंटिन्यू कीजिए और ओके कीजिए, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए ये मुझे पूरा फॉर्म बता रहा है, आपने देखना है कुछ गलती तो नहीं है, गलती नहीं है तो सेव एंड कंटिन्यू कीजिए और ओके कर दीजिएगा यहाँ पे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे तकरीबन मेरा जो फॉर्म है वो फिल हो गया है। अब यहाँ पे ढाई सौ रुपया फीस पेमेंट भी थी, तो वो कहाँ गई, वो अभी तक नहीं हुई है। तो यहाँ पे देखेंगे आप मेक पेमेंट पे आपने फिर क्लिक करना है और उसके बाद देखिए इस हर किसी को ये ऑप्शन आ जाएगा। और उसके बाद pay through master Visa, master credit, debit card, net banking, जिसके थ्रू भी आप करना चाहते हैं। तो जिनके पास एटीएम है वो पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और पे पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ पेमेंट का जो गेटवे है वो आ जाता है। चलिए इसे आने देते हैं। तो ये आप देखेंगे यहाँ पे ढाई सौ रुपया जो पेमेंट है वो मांग रहे हैं। किसके साथ पेमेंट आप करेंगे, H D F C credit card, H D F C bank debit card, other bank credit card, other bank debit card. चलिए अदर बैंक डेबिट कार्ड। उसके बाद यहाँ पे कार्ड नेम जो आपका होगा वो डालिए, name of the card, card के ऊपर जिसका नाम है वो बताइए। अगर आपका नहीं है तो बैंक का नाम डाल दीजिए। कब कार्ड एक्सपायर हो रहा है वो बताइए, सीवीवी आपके कार्ड के पीछे लिखा होता है। और उसके बाद यहाँ पे ये वाला कोड डालिए और पे पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी भी आ सकता है, नहीं भी आ सकता है। तो इसी तरह से आपको तकरीबन पेमेंट करनी है। और याद रखिए इसका प्रिंट जरूर ले, ले लीजिएगा फॉर्म को अप्लाई करने के बाद। तो यही है पूरा फॉर्म, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। जिनको समझ नहीं आई, कोई सवाल है, कोई क्यूरी है, प्लीज कमेंट करें ताकि मैं एक और वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं। ओके फ्रेंड्स, समझ आया क्या?